लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
तशरीफ रखिए, फरमाइए, क्या कीमत देंगे?
जो तुम मांगोगी।
ये सौदा आपको बहुत महंगा पड़ेगा।
अपनी बहन का सुहाग बरकरार रखने के लिए जो कीमत तुम मांगोगी हम वही देंगे। हम जबान देते हैं।
देखिए, जबान मत हारिएगा।
तुम मांग कर तो देखो।
<laughs> आपको हर शाम हुस्ना के कोठे पर आना होगा। जी, यही मेरी कीमत है, मेरे खरीदार। बाबा, जिन बाहों ने मुझे गिरने से बचाया था, अगर आपकी मेहरबानी हो जाए तो वही बाहें मुझे गिरावट से बाहर निकाल सकती है। बाबा, ऐसा करम कीजिए कि वो बाहें हमेशा हमेशा के लिए मेरा सहारा बनी रहे।
लफंगा। भाईजान, एक बात बताइए, उसकी सूरत कैसी है?
ला हौल वला कुव्वत। किस मनहूस के बारे में पूछा? उसकी सूरत ऐसी है कि अगर उसे देख लो तो आंखों में मौत का नक्शा उतर आए। वो जब आंखों में काजल लगाता है तो लगता है जैसे झील कीचड़ से भर गई हो। उसके होंठ और दांतों के बारे में कुछ न पूछो। वो जब बात करने के लिए मुंह खोलता है तो गेंडे की औलाद लगता है। उसके रुखसारों की सुर्खी के सामने नागपुर का संतरा कश्मीर का सेब लगता है।
भाईजान, अगर वो इतना बदसूरत है तो फिर ये कौन है?
ये कौन?
यही जो फुटपाथ पर खड़ा लैंपपोस्ट के नीचे किताब पढ़ रहा है।
कौन सी किताब?
जी
आ, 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 देखता हूँ देखता हूँ।
बिन्नो, ये तो किताब नहीं पढ़ रहा, अखबार खा रहा है। फिरदौस।
चलो।
इंस्पेक्टर साहब, मैं अमीनाबाद से बोल रहा हूँ। यहाँ पर गुंडों ने एक आदमी को जान से मार डाला है। गोली पे गोली चल रही है। इंस्पेक्टर साहब जल्दी आइए, हमें बहुत खतरा है।
अरे कौन हो तुम? मैं पूछता हूं कौन हो तुम?
उमर खयाम झाड़ू है जी।
वो कहाँ है जो ऊपर से गिरा था?
कौन? मैं तो था, मैं कभी ऊपर से गिरता हूँ, कभी नीचे से गिरता हूँ, कभी इधर गिरता हूँ तो कभी उधर गिरता हूँ। तेरे बाप का क्या है?
जरूर इसने उसे कहीं छुपा दिया है।
ए, ए,
तुम सब लोग जाकर उसे ढूंढो।
ए, ज्यादा है, ज्यादा है।
जा कहाँ रहे हो?
तेरे घर तबले साले। अब देख मेरे जूते का कमाल, गंजू की औलाद। रुके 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 रुके, हटो आगे से। ठहरिए, एक आदमी बहुत बुरी तरह गोली से जख्मी हुआ है। आइए मेरे साथ, आइए आइए, जल्दी आइए इंस्पेक्टर साहब, जल्दी। इस तरफ, इस तरफ।
जरा हाथ दीजिए, आराम से आराम से आराम से। अरे अरे,
नवाब बख्तर नवाज।
हाथ दीजिए मुझे।
हेलो, क्या कहा? अख्तर नवाज सिर्फ जख्मी हुआ, मरा नहीं।
मर जाएगा, गोली दिल के करीब लगी है। बाकी पचास हजार रुपया हमारे पास पहुंच जाना चाहिए।
बिल्कुल नहीं, एक फुटी कौड़ी भी नहीं दूंगा, क्योंकि अख्तर नवाज मरा नहीं, जिंदा है। और मुझे मेरे दस हजार भी वापस चाहिए जो मैंने पेश की दिए।
अच्छा, तो आपको दस हजार रुपया वापस चाहिए?
क्या कहा? तुम्हें दस हजार रुपया वापस चाहिए? <laughs> जरूर जरूर, कल सुबह दस हजार रुपया तुम्हारी बेगम साहिबा को पहुंचा दिया जाएगा।
नहीं नहीं, खबरदार अगर घर पे आए तो वो रुपया तुम्हें मिल जाएगा।
इतनी रात गए कौन आपसे रुपए मांग रहा था?
आपको इससे क्या? मैंने कहा ना, रुपया तुम्हें मिल जाएगा।
कैसा रुपया? मैं बोल रही हूँ, नसीब आरा की अम्मी।
अम्मी जान।
हेलो, क्या भाईजान जख्मी हो गए? मैं अभी आती हूँ अम्मी जान।
सुनिए,
आपका कोई ऐसा रिश्तेदार है जिसे आपकी मौत से फायदा पहुंचता हो?
अब वो
भाईजान, भाईजान आप ठीक तो है ना?
आपा बच गया, गोली बाजू पर लगी है।
अख्तर नवाज साहब, आपने मेरी बात का जवाब नहीं दिया।
डी आई जी साहब, मेरे मरने के बाद मेरी तमाम जायदाद के मालिक मेरी अम्मी जान है, और अम्मी जान के बाद मेरी बहन। मेरे बहनोई नवाब जहांगीर खुद एक बहुत बड़े रईस हैं, इसलिए इनकी नजर मेरी दौलत पर नहीं हो सकती।
डी आई जी साहब, हमारी नजर इनकी दौलत पर नहीं, अलबत्ता हमारे साले साहब की नजर हम पर है कि हम इनकी बहन को खुश रखें। <laughs>
अच्छा नवाज साहब।
अच्छा जी,
शुक्र है अल्लाह का, आप बच गए।
पांच बज गए, अब पांच सौ रुपए मिलेंगे, पांच सौ रुपए मिलेंगे। सरकार शरबत।
जी नहीं।
सरकार शरबत।
चंगेजी शरबत सरकार,
लाओ।
लीजिए।
ये क्या बेहुदा हरकत की तुमने? जानबूझकर मुझ पे शरबत उल्टाया?
जानबूझकर नहीं उल्टा सरकार।
तो फिर कैसे उल्टा?
ऐसे।
बदतमीज!
लाहौल वला कुव्वत। सिकंदर नवाब, ये क्या बेहूदगी है? आपने मुलाजिम पर हाथ उठाया।
पांव नहीं उठा सका इसलिए हाथ उठ गया।
चुप! माफी मांगी है इनसे।
अब्बू, आपने ये क्या फरमाया? मैं एक अदना मुलाजिम से माफी मांगू?
सरकार, अब ये माफी मांगे या घुटने टेके, मैं यहाँ काम करने वाला नहीं सरकार, मैं यहाँ काम करने वाला नहीं। चलता हूँ, आदाब।
बेगम, देख लिया अपने बेटे की करतूत। अगर इनके मिजाज ऐसे रहे तो एक एक करके सब मुलाजिम चले जाएंगे।
सिकंदर मियां, जब तक नया मुलाजिम नहीं आता आपको अपना काम खुद करना होगा, यही आपकी सजा है।
किसी को नौकर की जरूरत है? एक वफादार, पुख्ताकार, खिदमतगार, जानिसार मुलाजिम की जरूरत है।
बड़े मियां, हमें नौकर की सख्त जरूरत है, फौरन ऊपर आ जाइए।
फौरन से पेश तक पहुंचते हैं मियाँ, इसी मौके का तो इंतजार था हमें।
तुम लोग जाओ, उस नौकर को लेकर आओ। अम्मी जान, हमारी सजा मुआफ।
आज तक सड़कों पे सिर्फ हड़ताल के लिए आवाज लगाते सुना था, नौकरी के लिए आवाज लगाते नहीं सुना था।
अब्बू, गालिब का एक शेर अर्ज करता हूँ। नौकरों की कमी नहीं है गालिब, एक ढूंढो हजार मिलते हैं।
आवाज चलते बनो, चलो।
उससे क्या खुसूर फुसूर हो रही थी?
जी वो जो बोरी बिस्तर दबाए बाहर गया जी।
जी
जी मुझे होशियार कर रहा था, कह रहा था कि बड़े सरकार आफ्ताब हैं, बेगम सरकार महताब है, छोटी सरकार इंतखाब है, और छोटे सरकार की सूरत बड़ी खराब और आवाज मुर्दार।
जी, मैं वही हूँ।
आप बड़ा ही बदतमीज निकला। आपकी सूरत तो फरिश्तों जैसी और आवाज बिल्कुल मुलायम और सुरीली है। छोटी सरकार,
आपका इसमें गिरामी?
खादिम को मीर तसद्दुक हुसैन तबा तबाही कहते हैं।
आपने पहले किसी नवाब की हवेली में काम किया है?
<laughs> जी एक एक हवेली हो तो उसका जिक्र करूं, यहाँ तो जिंदगी गुजर गई नवाबों की जूतियां सीधी करने में।
आपके पास कोई सर्टिफिकेट्स हैं?
सरकार अली, दो चार सर्टिफिकेट होते तो मैं आपके हुजूर में पेश कर देता। यहाँ तो इतने सर्टिफिकेट हैं कि वो एक छकड़ा भर जाए।
<laughs> अच्छा, क्या तनख्वाह लेंगे आप?
तनख्वाह? तनख्वाह तो बाखुदा खादिम के खानदान में किसी ने नहीं लिया आज तक।
तो क्या आप मुफ्त काम करेंगे?
जी नहीं, बिल्कुल नहीं, जरूर लूंगा, निगाह करम, बस वो पड़ जाए तो सरकार की इनायत होगी।
बातें तो आप बड़ी लच्छेदार करते हैं।
ईद की सेवैयां पकाते पकाते जबान में लच्छे पड़ गए सरकार।
और खिचड़ा पकाते पकाते आपकी दाढ़ी खिचड़ी हो गई।
जी नहीं, बिगड़े हुए नवाबजादों को तहजीब सिखाते सिखाते दाढ़ी खिचड़ी हो गई है।
बड़े मजे के इंसान हैं आप। बेगम, आपका क्या ख्याल है?
रख लीजिए, घर में जवान लड़की है, नौकर चाकर बुजुर्गी हो तो अच्छा है।
मैं छोटी सरकार पर खास नजर रखूंगा, इन्हें किसी किस्म की शिकायत का मौका नहीं दूंगा। तुमको देखा तो समझ में आया लोग क्यों बुत को खुदा मानते हैं। तुमको देखा तो समझ।